अभी बस देखी है ये मूवी और कसम से अगर मुझे मूवी का रिव्यू ना करना पड़ता ना तो मैं इस मूवी के तरफ तो देख, मतलब मैं बस अपना मुंह गंदा नहीं करना चाहता। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाला हूँ Coolie no. 1 यानी एक और बॉलीवुड की कॉपी कह लो इसको या रीमेक कह लो, बात तो एक ही है। मुझे लगता है कि Varun Dhawan के जो पिता है david dhawan, उनको लगा कि उसका बेटा जो उसको काम चाहिए, मतलब वो बेरोजगार हुआ बैठा है, उसको रोजगार देते हैं, तो अपने बेटे को बुला के कहते हैं आजा आजा वरुण तुझे एक काम देते हैं। तो वरुण ने पूछा यार क्या काम दोगे पिताजी हमको? कहता एक का मूवी है हमारे पास, Coolie no. 1 के नाम से मूवी थी। अब लोगों को एक तरीके से बेवकूफ बना देते हैं, इसकी कहानी चेप देते हैं, कॉपी कर देते हैं और एक बढ़िया बढ़िया होटल दिखा देंगे तुमको, लोग पागल हैं, लोग हो जाएंगे। और है ना हम स्टार किड, स्टार किड को देखने क्यों नहीं आते लोग? तो भाई साहब इन्होंने बना दी ये वाहियात मूवी। अब देखो यार, मैं इस मूवी की कहानी के बारे में तो बिल्कुल भी बात नहीं करूंगा, क्योंकि यार ये 1995 की जो Coolie no. 1 थी उसकी एक कॉपी है। अब उसकी कहानी तो सबको ही पता है, इसमें कुछ नया तो होता तो, तो उसके बारे में बात करते हैं। अब देखो बॉलीवुड के पास जितना ज्ञान है वो उतनी ही बात करेगा और उतना ही काम करेगा, ये दिख रहा है इस मूवी में। अगर तुमने ये वाली मूवी देख ली जो 2020 में Coolie no. 1 आई है, तुम सच कह रहा हूं यार, तुम्हें इसकी ओरिजिनल मूवी से भी नफरत हो जाएगी। और मुझे लगता है कि गोविंदा को इनके ऊपर ना केस कर देना चाहिए यार, कितनी भयंकर तरीके से मिमिक्री करके या फिर जो भी एक्टिंग करके उनका मजाक उड़ाया गया है ना यार, सच में बहुत ज्यादा इरिटेटिंग था वो। और ये मूवी पहले थिएटर में आने वाली थी, वो तो शुक्र है ये चाइना का, आई मीन कोरोना का, जिन्होंने जिनकी वजह से जिसकी वजह से मतलब ये मूवी है वो ओटीटी प्लेटफॉर्म पे। अब मुझे लगता है कि जो ओटीटी प्लेटफॉर्म है इनके अंदर ना होड़ मची हुई है, रेस लगी हुई है कि कौन सबसे ज्यादा घटिया और वाहियात मूवी लाएगा और अपने सब्सक्राइबर को दिखाएगा। तुम एक पुरानी मूवी जो 1995 में आई थी जिसमें कॉमेडी की गई थी 1995 में, वो 2020 में तुम यूज कर रहे हो यार, तुम्हारा दिमाग क्या घास चरने गया हुआ है? तो उस टाइम की कॉमेडी लोग इस टाइम कैसे आ जाएंगे? अरे यार कोई कॉमन सेंस नहीं, कोई कुछ नहीं यार, क्या है इसके अंदर यार। पहले तो ये लोग थोड़ा थोड़ा हगते थे, लेकिन यार इन्होंने तो अब इतना ज्यादा गंद फैला दिया है कि इन्होंने हगने की सारी लिमिट ही क्रॉस कर दी है। अरे अभी रुके क्यों हो, और भी चीजें पड़ी हैं। ये अभी तो Coolie no. 1 हुई है, अभी तो हीरो नंबर 1, बीवी नंबर 1, आंटी नंबर 1, बहुत सारी मूवी पड़ी है, हगो उनके ऊपर भी। कितने वाहियात वाहियात सीन दिखा रहे हो यार। माना चलो कॉमेडी मूवी है, उसके अंदर लॉजिक यूज नहीं करना, बट इतनी घटिया, इतनी घटिया कैसे बना सकते हो तुम? और वीएफएक्स, वो वीएफएक्स थे यार, उससे बेटर तो मुझे लगता है कि यूट्यूबर्स अपने वीडियो के अंदर एडिटिंग करते हैं, वीएफएक्स वो यूज कर लेते हैं। जैसे मेरी वीडियो के अंदर वीएफएक्स देख लो तुम, क्या तुम्हें दिख नहीं रहे तो उसमें कौन से देखने को मिलेंगे। और अब एक्टिंग की बात करते हैं, एक्टिंग है इसके अंदर? एक्टिंग नहीं है इसमें, मिमिक्री है। अबे Varun Dhawan ने पूरी मूवी में मिथुन दा की एक, मतलब उनकी मिमिक्री की है। <laughs> और सीरियसली इससे हंसी बिल्कुल भी नहीं आती, इससे गुस्सा आता है, इरिटेशन होती है। अब हंसी आती है कि ये सब बना के रख दिया तुम लोगों ने। और सबसे ज्यादा इरिटेट किया है Varun Dhawan ने। Varun Dhawan ने जो मिमिक्री की कर करके दिमाग का जो भरता कर दिया ना यार, सीरियसली बहुत ज्यादा वो इनटॉलरेबल था। मतलब सच कह रहा हूं, अगर मुझे रिव्यू ना करना पड़ता ना, मैं छोड़ो यार। और मुझे लगता है कि Varun Dhawan को खुद शांति से ये मूवी देखनी चाहिए, जो उन्होंने इसके अंदर काम किया उसको एक बार टटोलना चाहिए बिना ड्रग्स लिए, इसको देखना चाहिए कि उन्होंने इसके अंदर क्या किया। और जो भी Varun Dhawan के जो फैन है ऑब्वियसली, जिनको हर्ट हुआ है कि यार हमारे फेवरेट एक्टर के बारे में ऐसा कैसे बोल दिया, हम तो उसे बहुत ज्यादा पसंद करते हैं। देखो भैया ऐसी बात है कि अगर तुम किसी के फैन हो तो लेकिन अंधभक्त मत बनो यार, उसकी रियलिटी को पहचानो। जैसा इस मूवी में एक्ट की, एक्टिंग की गई है, मैं फिर से यार एक्टिंग कैसे बोल रहा हूँ, जो इसमें मिमिक्री की गई है उसे एक्टिंग नहीं कह सकते हो यार तुम। सबसे ज्यादा मुझे बुरा लगा परेश रावल सर के लिए, जिन्होंने ऐसे रोल के लिए मतलब हाँ कैसे कर दिया यार, इतना ज्यादा वो खराब रोल उन्होंने किया है यार। मतलब एक्टिंग नहीं, वो तो बहुत ज्यादा उम्दा कलाकार है, मतलब तभी बुरा लग रहा है कि उन जैसे कलाकार को मतलब क्या जरूरत आन पड़ी ऐसी वाहियात मूवी में ऐसा घटिया रोल करने की यार। सीरियसली बहुत ज्यादा बुरा लगा उनको, वो जब जो भी उसके अंदर कर रहे थे बहुत ज्यादा बुरा था यार। अगर मैं आप लोगों को इस मूवी की हर एक कमी बताने के लिए बैठ गया तो ये वीडियो तो कभी खत्म नहीं होने वाली। इतनी इसके अंदर ज्यादा मतलब वाहियात से वाहियात पना दिखाकर इतनी ज्यादा कमियां इसके अंदर, शुरू से लेकर आखिर तक कोई सेंस नहीं, कोई लॉजिक नहीं। चलो इन्होंने तो लॉजिक को तो मार ही दिया था, हमने भी मार दिया स्टार्टिंग में, सोचा था कि यार लॉजिक कॉमेडी मूवी में कहां लॉजिक, लेकिन लॉजिक मैं कैसे यूज कर सकता हूं यार ये वर्ड इस मूवी के सामने। चलो छोड़ो छोड़ो यार, सर में दर्द कर दिया यार इस मूवी ने, वाकई में सर में दर्द कर दिया। अगर ये थिएटर्स में रिलीज होती ना, सच में थिएटर्स में जाके लोग जो थिएटर्स को उजाड़ उजाड़ देते, मतलब वो भी अगली, अगली बार वो सोचते थिएटर वाले कि यार ऐसी ऐसी वाहियात मूवी को हम नहीं लगाने वाले। मेरी तरफ से इस घटिया मूवी को zero out of zero star. मैं तो इसके सामने कोई भी नंबर भी मतलब इंट्रोड्यूस भी नहीं करना चाहता, बताना भी नहीं चाहता, जिक्र भी नहीं करना चाहता किसी भी नंबर का। इतनी डिजर्व ही नहीं करती यार ये मूवी, इतनी घटिया, इतनी वाहियात, इनटॉलरेबल यार, सच में डिस्कस्टिंग। छोड़ो यार बस। तभी अगर किसी ने मूवी देख ली तो प्लीज कमेंट करके मुझे बताना कि आप लोगों को ये मूवी कैसी लगी। बेशक अगर आप फैन हैं तो करो यार कमेंट, मैं आप लोगों को रिप्लाई दूंगा। लेकिन थोड़ा सा यार अपनी बुद्धि का यूज कर लेना, ऐसे पागलों की तरह कमेंट मत करने बैठना कभी गाली। मैं, मैं ये तो गाली गुली तो मैं कभी डिलीट करता भी नहीं किसी की, डिसलाइक कर देना बेशक करना, तुम्हारी आजादी है, मैं किसी की आजादी के आगे बिल्कुल भी नहीं आता हूँ, लेकिन सेंस से करना यार। कोई भी चीज तुम अगर देख रहे हो तो मेरे ख्याल से तुम समझदार होगे, अगर समझदार हुए तो उस चीज को टटोलना कि तुमने क्या देखा है, उसके अंदर क्या दिखाया गया। और अगर जिन्होंने नहीं देखी है तो मैं स्ट्रांगली कहूंगा कि भाई छोड़ो इस बकवास को, इस ये एक नंबर की वाहियात मूवी है। बहुत कुछ है यार, तुम मेरे चैनल पे जाके देखो यार, बहुत अच्छी अच्छी वीडियोस मैंने बना के रखी है, बहुत सारी मूवीज की रिकमेंडेड कर रखा है, बहुत अच्छी एनिमे सीरीज रिकमेंडेड कर रखी है, उनको जाके देखो। ये, ये, ये ऐसा कुछ डिजर्व नहीं करती देखने को। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।